Hello friends, real tour and blog में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ कि आप कम खर्च में कैसे countertop को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, वो भी कम पैसे में। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं आपके लिए इसी तरह वीडियोज़ लाती रहती हूँ ताकि आपको भी कुछ आइडिया मिल सके कि आप countertop को कैसे ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मेरा countertop बहुत छोटा है, तो छोटा रहने पे भी आप उसे अच्छी तरह से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने गैस स्टोव रखा है, ये दो बर्नर वाला गैस स्टोव है मेरा। तो इस तरह से मैंने गैस स्टोव को रख दिया है। और मेरा countertop थोड़ा सा छोटा है तो जगह भी यहाँ थोड़ा सा कम है, तो उसके बगल में थोड़ा सा जगह मैंने खाली रखा है ताकि खाना बना के वहाँ पर हम रख सकें। तो यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस खाली छोड़ दिया है इस तरह से। और कॉर्नर में इस तरह का मैंने एक रैक लगा रखा है। तो देखिए ये प्लास्टिक का रैक है, इसमें दो रैक बने हुए हैं। तो इस तरह से आप छोटे डब्बे रख सकते हैं। छोटे छोटे डब्बे बहुत ही आराम से आ जाते हैं और ये प्लास्टिक के रैक हैं जो बहुत कम प्राइस में आपको मिल जाते हैं। ये मुझे अस्सी रुपए में ही मिले हैं। तो यहाँ देखिए मैंने कुछ डब्बे रखे हैं इस तरह से, कुछ काजू का, च्यवनप्राश, बादाम, कुछ मसाले जो मेरे डेली यूज होते हैं उस तरह के सामान मैंने यहाँ पर रखे हैं कि आप इजीली यहाँ से हम ले सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने ऊपर में कुछ डब्बे रखे हैं छोटे-छोटे, उसके नीचे मैंने कुछ बाउल रखे हैं जो हमेशा हमें ज़रूरत पड़ती है। यहाँ कांच की कटोरी है, यहाँ प्लास्टिक का बाउल है, ये रोज़ काम में आता है। तो इस तरह से मैंने इसे रखा है। ये काफ़ी ऑर्गेनाइज दिखते हैं और बहुत ही ये सस्ते प्राइस में मिल जाते हैं फ्रेंड्स। तो इस तरह से आप रैक खरीद के countertop को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, ये देखने में भी अच्छे लगते हैं। ये मेरा बहुत पुराना रैक है। तो इस तरह से मैंने इसको कॉर्नर में रख दिया है। उसके बगल में मैंने तेल रखा है, तेल के नीचे एक प्लेट रखा है ताकि तेल नीचे countertop पे नहीं लगे। यहाँ पर देखिए एक मेरा गिलास था जो इस्तेमाल नहीं होता था, तो उसमें मैंने इस तरह से चम्मच, कांटा चम्मच जितने भी थे सब मैंने इस तरह से इसमें रख दिया है।
और इसके बगल में एक चाकू, लाइटर रख दिया है ताकि लेने में बहुत ही आसानी होती है, इधर उधर भाग दौड़ नहीं करनी पड़ती है हमें। तो इस तरह से आप भी ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए एक मेरा इस तरह का प्लास्टिक का टोकरी टाइप से था, तो इसे मैंने डेली जो यूज होता है वो कप रखा है ताकि जब भी चाय बनाए तो कप को ले ले, इधर उधर नहीं जाना पड़े। तो इस तरह से कप मैंने रखा है। ये काफ़ी ऑर्गेनाइज दिखते हैं और देखने में भी अच्छे लगते हैं। तो इस तरह का आप भी इस्तेमाल करके रख सकते हैं। मैं आपके लिए इसी तरह किचन आइडियाज़ लेके आती रहती हूँ, इससे आपको भी बहुत आइडिया मिलेंगे कि आप कैसे countertop को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, वो भी एकदम कम पैसे में। इसे ऑर्गेनाइज करने में ज़्यादा पैसे भी नहीं लगते हैं और ये बहुत ही ऑर्गेनाइज दिखते हैं। देखिए इस तरह से। तो आप इस तरह से प्लास्टिक का रैक खरीद के किचन को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मेरा छोटा सा countertop इस तरह से मैंने इसे ऑर्गेनाइज किया है और ये एकदम लो बजट में ऑर्गेनाइज हो गया है और स्पेस भी थोड़ा सा खाली रखा है मैंने। तो ये पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा और फैमिली फ्रेंड में शेयर कर दीजिएगा।